Hello friends, welcome to gold and silver analysis. दोस्तों, आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सअप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सअप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। दोस्तों, पहले हम लोग mcx Silver का एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद mcx Gold का एनालिसिस करते हैं। दोस्तों, सिल्वर में जो सडन राइज और सडन फॉल दिखा, इसका क्या कारण था, ये हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे और कल के वीडियो में डिस्कस किया है। और उसी हिसाब से दोस्तों, अगर आप लोगों ने कल का वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग एक बार देख लीजिएगा। और अगर अभी तक आप लोग व्हाट्सएप चैनल के साथ नहीं जुड़े हुए हैं तब जो है आप लोग व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों, हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट किया था, कल के ट्रेडिंग सेशन में इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा आया था और दोस्तों ये डेटा गोल्ड और सिल्वर के लिए निगेटिव था। तो इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डेटा आने के बाद US Philadelphia Fed manufacturing index का डेटा आया था और दोस्तों ये डेटा गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही निगेटिव था। और दोस्तों, कल के ट्रेडिंग सेशन में US manufacturing purchasing managers index का डेटा आया था और दोस्तों ये डेटा भी गोल्ड और सिल्वर के लिए निगेटिव था। और दोस्तों उसके बाद यूएस एग्जिस्टिंग होम सेल्स का डेटा आया था और दोस्तों ये डेटा भी गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही निगेटिव था। और उसी हिसाब से दोस्तों कल के ट्रेडिंग सेशन में सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिखा। और दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड मार्च इंडियन टाइम के अनुसार सिक्स थर्टी पी एम को फेड के चेयरमैन का कमेंट्री आने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में भी वॉलेटिलिटी हाई रहने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों अगर आप लोगों ने कल के ट्रेडिंग सेशन में टेक्निकल एनालिसिस के साथ फंडामेंटल एनालिसिस भी किया है तब जो है आप लोगों को कल के ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिला। और दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में इंडियन टाइम के अनुसार सिक्स थर्टी पी एम को फेड के चेयरमैन का कमेंट्री आने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों अगर फेड के चेयरमैन का कमेंट्री हॉकिश आता है तब जो है गोल्ड और सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। और दोस्तों अगर फेड के चेयरमैन का कमेंट्री डोविश आता है तब जो है गोल्ड और सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में वॉलेटिलिटी हाई रहने वाला है और उसी हिसाब से लोअर क्वांटिटीज के साथ और स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड प्लान करना सेफ रहने वाला है।
दोस्तों, हम लोग सिल्वर के वन आवर के चार्ट पे देख सकते हैं 74,800 सिल्वर के लिए रेजिस्टेंस बन गया है। और दोस्तों at the time of recording this video silver 74,574 के पास ट्रेड कर रहा है। और उसी हिसाब से दोस्तों 74,570 के नीचे 73,800 से 74,000 का जो रेंज है यह सिल्वर के लिए इम्पोर्टेंट सपोर्ट जोन बना हुआ है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर सिल्वर 73,800 से 74,000 के रेंज के पास आता है तब जो है सिल्वर में फिर से स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक दिख सकता है। और दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर fed के तरफ से हॉकिश कमेंट्री आता है तब जो है 73,800 से 74,000 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी ब्रेक हो सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर 73,800 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट ब्रेक हो जाता है और इसके नीचे आवरली कैंडल फॉर्म होता है तब जो है सिल्वर में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों 73,800 के नीचे 73,200 और 73,200 के नीचे 72,800 के लेवल पे भी सिल्वर जा सकता है। और दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर fed के तरफ से डोविश कमेंट्री आता है तब जो है सिल्वर में फिर से स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों 74,800 बनने वाला है हम लोग के लिए फर्स्ट टारगेट। और अगर 74,800 का रेजिस्टेंस भी ब्रेक हो जाता है तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 75,200, 75,200 के ऊपर 75,600, 75,600 के ऊपर 76,000 और अगर प्राइस 76,000 का स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी ब्रेक कर देता है तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 76,400 के लेवल के लिए भी ट्रेल कर सकते हैं। रहा mcx Silver का कंप्लीट एनालिसिस। अभी हम लोग mcx Gold का एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों हम लोग गोल्ड के वन आवर के चार्ट पे देख सकते हैं गोल्ड अभी 65,700 के पास ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों हम लोगों ने व्हाट्सएप चैनल पे और कल के वीडियो में डिस्कस किया है, कल मल्टीपल डेटा आया था और दोस्तों ये जो डेटा था ये गोल्ड और सिल्वर के लिए निगेटिव था। और उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड में कल के ट्रेडिंग सेशन में और आज के ट्रेडिंग सेशन में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिखा। दोस्तों वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 65,400 से 65,500 का जो रेंज है ये गोल्ड के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बना हुआ है।
और दोस्तों 65,900 से 66,000 का जो रेंज है ये गोल्ड के लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन बन गया है। उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 65,400 से 65,500 के रेंज के पास आता है तब जो है फिर से गोल्ड में स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक दिख सकता है। और दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर fed के तरफ से हॉकिश कमेंट्री आता है तब जो है 65,400 से 65,500 का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है ये ब्रेक हो सकता है और गोल्ड में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिख सकता है। और उसी हिसाब से दोस्तों 65,500 के नीचे 65,200 बनने वाला है फर्स्ट टारगेट। और अगर आने वाले समय में 65,200 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी ब्रेक हो जाता है तब जो है गोल्ड डाउन साइड पे 65,000, 64,800 और 64,500 के लेवल पे भी जा सकता है। और दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर fed के तरफ से डोविश कमेंट्री आता है तब जो है गोल्ड में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिख सकता है और उसी हिसाब से 65,900 से 66,000 का जो रेजिस्टेंस जोन है ये भी ब्रेक हो सकता है। उसी हिसाब से दोस्तों आने वाले समय में अगर प्राइस 66,000 के ऊपर आवरली कैंडल फॉर्म करता है तब जो है हम लोग हायर लेवल पे 66,250 और 66,250 के ऊपर 66,500 के लेवल के लिए ट्रेल कर सकते हैं। तो यह रहा mcx Gold का कंप्लीट एनालिसिस। आशा करता हूं आज का एनालिसिस आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.